Namaskar dosto, मैं हूं लिटन और आप सबको मेरे चैनल L Technical पे स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि Airpods के लो वॉल्यूम का प्रॉब्लम फिक्स कैसे करें। यानी अगर आपके पास दो Airpods है, उसमें से अगर एक Airpods का वॉल्यूम बिना कारण एकदम से लो हो जाए या फिर दोनों Airpods का वॉल्यूम लो हो जाए तो उसे फिक्स कैसे करें। क्योंकि दो दिन पहले मेरे साथ भी ऐसा हुआ था कि मेरा जो Airpods है उसमें जो लेफ्ट वाला Airpods है उसका वॉल्यूम एकदम से लो हो गया था। उसके बाद मैंने टेक्निकली बहुत कोशिश किया था, फिर भी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा था। उसके बाद मुझे बहुत टेंशन हो रहा था, और टेंशन क्यों ना हो, इतना महंगा प्रोडक्ट अगर खराब हो जाए तो टेंशन तो होगा ही। लेकिन मैं आप लोगों को सच बता रहा हूँ, कल जब मैं सो रहा था तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया था और उसे जब मैंने अप्लाई किया तो तुरंत मेरे लेफ्ट Airpods ठीक हो गया था। हो सकता है ऐसा प्रॉब्लम आप लोगों के साथ भी हो चुका है या फिर हो सकता है, इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना एक वीडियो बनाकर आप लोगों को दिखाया जाए कि Airpods के लो वॉल्यूम का प्रॉब्लम फिक्स कैसे करें। आप लोग जो ये टूथब्रश देख रहे हो ना, इसका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इस Airpods को ठीक करने में। मैं आप लोगों को टोटल थ्री स्टेप्स दिखाऊंगा। हो सकता है पहले स्टेप में ही आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, इसीलिए आप लोग video को पूरा एंड तक देखते रहिए, एक भी स्टेप मिस मत कीजिए। So without wasting any more time, let's start the video. दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकॉन है उस पर भी प्रेस करके ऑल कर दीजिए। तो दोस्तों पहला स्टेप जो है इसमें आपको अपने Airpods को रीसेट करना है। रीसेट करने से पहले आप अपने Airpods को जिस भी आईफोन या एंड्रॉइड फोन से कनेक्ट किया था उसे वहां से फॉरगेट कर देना है। फॉरगेट करने के बाद Airpods आपके आईफोन से डिसअपियर हो चुका होगा। उसके बाद Airpods को रीसेट करना है। रीसेट करने के लिए आपके Airpods के पीछे जो बटन है उस पर 30 सेकेंड प्रेस करके रखना है, जब तक इसका एलईडी इंडिकेटर येलो से व्हाइट ना हो जाए। इसको करने के बाद फिर से आपको अपने Airpods को आईफोन से कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करना तो आप लोगों को आता ही होगा। कनेक्ट करने के बाद अपने Airpods को चेक कर लेना है कि प्रॉब्लम फिक्स हुआ है कि नहीं। अगर फिक्स हो जाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं हुआ तो दूसरा स्टेप अप्लाई करना है। इसके लिए आप लोगों को अपने आईफोन के सेटिंग पर जाना है। सेटिंग में जाने के बाद एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ ऑडियो विजुअल का एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे left right audio volume balance करने का एक ऑप्शन है, उस पर चेक कर लेना है कि यहाँ पे सब कुछ ठीक है कि नहीं। अगर ठीक नहीं है तो यहाँ पे लेफ्ट राइट Airpods का वॉल्यूम बैलेंस कर लेना है। बैलेंस करने के बाद अपने Airpods को चेक कर लेना है कि प्रॉब्लम फिक्स हुआ है या नहीं। अगर नहीं हुआ तो फाइनल स्टेप अप्लाई करना है।
फाइनल स्टेप में ही मैक्सिमम लोगों का प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। इस स्टेप को करने से पहले आपके पास एक यूज टूथब्रश होना चाहिए जो स्मूथ हो। अब उस टूथब्रश से Airpods के अंदर जो मैश है उसे अच्छे से क्लीन कर लेना है ताकि अंदर का जो भी वैक्स है वो सब बाहर आ जाए और Airpods अच्छे से क्लीन हो जाए, क्योंकि अंदर का जो वैक्स है उसकी वजह से Airpods का वॉल्यूम स्टक होकर लो हो जाता है। अगर आप लोग अंदर के ब्लैक मैश को अच्छे से क्लीन कर देंगे तो Airpods का वॉल्यूम फिर से ठीक हो जाएगा। मेरे केस में तो ये बहुत मददगार साबित हुआ है, लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा सावधानी रखनी चाहिए ताकि अंदर का जो मैश है वो टूट ना जाए। इसी फाइनल स्टेप को अप्लाई करने के बाद आपको अपने Airpods को चेक कर लेना है कि प्रॉब्लम फिक्स हुआ है या नहीं। मेरे हिसाब से मैक्सिमम लोगों का प्रॉब्लम इस स्टेप में आके ठीक हो जाएगा। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो आपको एप्पल सर्विस सेंटर पर विजिट करना पड़ेगा, लेकिन मेरे हिसाब से मोस्ट ऑफ द केसेस में यहाँ पे आके ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और अगर अच्छा लगा है तो video Ko like और शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उस पर भी प्रेस करके ऑल कर दीजिए। और अगर आप लोग मुझे Instagram- पर फॉलो करना चाहते हो तो मेरा Instagram- का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाके मुझे फॉलो कर लीजिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए stay tune and keep smiling.